हरे कृष्णा, आज की वीडियो में आप जानेंगे निर्जला एकादशी व्रत की तिथी और शुभ मुहूर्थ के बारे में। हर साल कुल मिलाकर 24 एकादशी व्रत होते हैं, जिन में से निर्जला एकादशी सबसे महत्वपूर्ण होती है। हमारे धार्मिक पुराणों के अनुसार इस व्रत को करने से साल भर के सभी एकादशी व्रतों का फल प्राप्त हो जाता है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ती होती है। निर्जला एकादशी के दिन ही गायतरी जैनती भी मनाई जाती है और इस बार निर्जला एकादशी की तिथी प्रारंभ होगी 17 जून, सोमवार को सुबह 4 बज कर 4 मिनट से। इसके साथ तिथी समाप्त होगी 18 जून, मंगलवार की सुबह 6 बज कर 2 पर। एकादशी व्रत के नियमों के अनुसार इस बार 18 जून, मंगलवार को निर्जला एकादशी का व्रत रखा जाएगा। इस दिन सर्वार्थ सिध्योग का निर्माण भी हो रहा है। सर्वार्थ सिध्योग का समय इस दिन सुबह 5 बज कर 2 मिनट से 6 बजे तक रहेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि जब 17 जून को सूर्योदय से पहले ही एकादशी तिथि लग रही है तो 17 जून को उपवास क्यों नहीं रखा जाएगा। देखिए क्योंकि अगले दिन 18 जून को सुबह सूर्योदय से लेकर 2 पहर तक हरिवासर का समय रहने वाला है। और हरिवासर का समय समाप्त होगा 18 जून मंगलवार को दोपहर 12 बजे तक। उपवास रखना चाहिए। सुर्यास्त होगा शाम साथ बचकर दस मिनट पर। इस दिन ब्रह्म मुहूर्थ सुभ़ चार बचकर नौ मिनट से चार बचकर सतावन मिनट तक रहेगा। शिव योग सारा दिन रहेगा जोकी रात नौ बचकर अड़ीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। बाद में सिद्ध योग प्रारंब हो जाएगा। अभिजीत मुहूर्थ दोपहर बारह बचकर एक मिनट से बारह बचकर चौवन मिनट तक रहेगा। और राहुकाल दोपहर तीन बजे से साढ़े चार बजे तक रहेगा। इन शुब योगों में की गई पूजा या रखा गया उपवास अवश्य फलित होता है। विशाखा नक्षत्र शाम पांच बचकर दो मिनट तक रहेगा। बाद में राधा नक्षत्र प्रारंब हो जाएगा। और इस दिन राहुकाल दोपहर बारा बजे से डेड़ बजे तक रहेगा। क्योंकि बुधवार को सुभह जल्दी ही द्वादशी तिथी समाप्त हो जाएगी। इसलिए तिथी समाप्त होने से पहले पहले आपको उपवास खोल लेना होगा। अब जानिए पारण मुहूर्त के बारे में। आप विश्न को पीले पुश्प, तुल्सी दल, पंचामरित अर्पित करें। प्रहल्त के मंतरों का जाप करें। विश्न को अगले दिन सुर्योदय होने तक जल की एक बूद भी ग्रहन नहीं करनी है। एकादशी वरत के दिन संकल्प लेते समय जो आचमन किया जाता है जल की बस उतनी ही बूंदे आप ग्रहन कर सकते हैं इसके अलावा यदि बहुत ज्यादा प्यास दिन में लगती है तो आप एक या दो बार पानी से कुल्ला भी कर सकते हैं ध्यान रखें पानी मुह के अंदर ना जाए एकादशी के दिन दान का विशेश महत्व होता है आप जरूरत मंद लोगों को दान करें ताकि आपको मनोवांचित फल की प्राप्ती हो सके और ऐसा करने से सभी पापों का भी नाश होता है अगर आज के दिन दक्षणा वर्ती शंक में जल भर कर भगवान विश्नु का अभिशेक किया जाए तो उससे सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है द्वादशी तिथी को विधी विधान से पूजा करने के बाद शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करना चाहिए इस वीडियो को अपने सभी परिवार वालों और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिये ताकि उनकी भी कुछ मदद हो पाए धन्यवाद